आज मैं आपसे एक फ्रिक्वेंट्ली आस्ट वेस्चिन पर बात करूँगा जो की शंक से रिलेटेड है पिछले काफी दिनों से इसके पहले भी जब से मैंने ये अपना यूट्यूब चैनल चालो किया है तब से मुझे ही क्वेस्चन बहुत लोग ने मतलब बहुत लोग ने पूछा है लेकिन मैंने कभी ध्यान दिया नहीं इस क्वेस्चन पर आज का टॉपिक है कि क्या महादेव के मंदिर में यहां उनके समक्ष उनके मतलब क्योंकि टेम्पल है महादेव का भगवान शीव शंकर का उनके टेम्पल में शंक बजाना चाहिए या शंक रखना चाहिए या नहीं कि जब मैंने पहली बार जब सवाल सुना था तो मैं थोड़ा सा हसा था मैं मतलब यह सवाल सुनके मतलब किस तरह की मान्यता किस तरह का मिस्कंसेप्शन सा डेवलप हो गया है महादेव जी के प्रति अगर मैं महादेव जी को थोड़ा बहुत भी एक शब्द में एक्स्प्लेंड करना चाहूं तो वो ब्लिस है, एक्स्टसी है, हैपिनेस है वो एक स्टेट है लौड शीवा जो शीवा या महादेव या भगवान शीव शंकर वो जो जिस डिमेंशन में वो होंगे या जो भी वो स्टेट है वो प्यूर एक्स्टसी, प्यूर हैपिनेस ये वो स्टेट है तो अगर आप उनके सामने शंक बचा रहे हो जो की एक डिवाइन फ्रिक्वेंसी एमिट करता है तो आप अपने आपको धोका दे रहे हो पता नहीं कहा से मानने था आगे कि हाँ अरे भगवान शिव शंकर के सामने शंक बचाना नहीं चाहिए मैंने खुद यहां के कई लोकल टेमपल्स में मैंने देखा है कि भगवान शंकर के सामने शंक बचाते है और इफ आम नोट रॉंग नासिक में अगर त्रंबगे श्व टेमपल चुड़ा है वहाँ पर शंक बचता है आरती की दोरान तो पता नहीं कहा से मानने था आगे कि नहीं बचाना चाहिए ऐसा कुछ नहीं है आप बेजिशक होके शंक बजा सकते हों कि मतलब मंदिर में शिवलिंग के सामने कुछ भी हो आप डेफिनिटली बजा सकते हो मैंने तो मतलब मेरे ऐसे बहुत सरे कस्टमर्स ऐसे है जो जिन्होंने हनुमान गदा शंक मुझसे लिया और वो जो भी कस्टमर्स थे वो महादेव के भक्त थे कैंड आफ मैंसे कहूंगा कि लॉड हनुमान जी महादेव जी के अंश या अवतार ऐसा समझ के उन्होंने शंक लिया और वो बे जीजग होके महादेव जी के सामने उनके मंदिर में शंक बजाते है Not a big deal उल्टा वो शंक बजाने के पाद जैसे शंक ध्वनी या शंक नाद हो जाता है वो पर हर महादेव खुशी से मतलब वो शंक ध्वनी जो की एक स्टेट है जो resemble करता है योर एक्स्टेसी या महादेव के स्टेट से वो शंक बजाने के बाद वो जो एक्स्टेसी फील करते है उसके बाद अपने आप मन से हर हर महादेव निकल आता है तो आप सोचे हर हर महादेव किस भक्ति भाव से निकल आ रहा होगा वो किस भाव से या किस प्रेम भाव से निकल आ रहा होगा प्रेम भाव तब ही आएगा जब आप महादेव की सची भक्ति करते हो ऐसा नहीं कि वो किस चीज से प्रसन्न होंगे किस चीज से दुखी होंगे ऐसा नहीं है वो जज नहीं करते आपको आप बस कुछ भी किजिए अगर आपने भक्ति भाव से जो भी आप कर्म कर रहे हो उनको समर्पित कर दिया तो वो अवश्य प्रसन्न होगे भले ही वो शंक आप दक्षिनावत शंक लेके अभिशेक कर रहे हो या शंक बजा के शंकनात करके होंगी अराधना कर रहे हो अवश्य प्रसन्न होंगे ये मेरा क Best Phone है और ऐसा मत्त सोचिए किसी की कोई भी किसी भी पंडीजी के बेकावे में या की कोई भी लोगों की बाट सुन के अपना एक या अपनी धारना मत बनाई है ठिंक डीपली महादेव जी इतने ये नहीं है मतलब इतने वो वीक नहीं है कि जस्ट उनके सामने अगर अश्रंग बजाओगे वो उनके लिए अपशग उनों का वो मान्य नहीं करेंगे वो ऐसे नहीं है वो वीक नहीं है वो प्योर एक्स्टेसी है इस प्रिजेंड इन एवरी इलेक्ट्रोन या मतलब जो भी है मतलब वो कंड कंड में विद्यमान है महादेव जी उनके सामने शंग दोनी वो जस्ट खल्दू बात है आप उन्हें भक्ती भाव से कुछ भी आरपन कीजिए एक पत्ता एक तुलसी का पत्ता है या कुछ भी आप दे दे एक अश्रू भी अगर आपके निकल आया उनके पत्ती वो भी उसकी कार कर लेंगे तो शंक ना तो मतलब वो तो ऐसी छोटी बात होगी मतलब वो कुछ भी एक्सेप्ट करेंगे अगर आपने बुक्ती भाव से अगर आपने प्रदान की अप्तो तो किसी की भी भैतावे मत आईए अगर आप सच में भगवान शिव या भगवान शंकर महादेव की भक्ती चाहते हो तो ऐसा मत सोचे कि इससे उनको दुख होगा, ऐसा होगा वैसा नहीं आप कुछ भी कीजिए मतलब कर्म करे लेकिन वो ऐसा करे कि मतलब आपको भी मतलब ऐसा लगे कि हाँ मैं कुछ ठीक कर रहा हूँ उनके लिए वो समर्पित हो तो ऐसा यह समझ की यह भाव समझ के आप उन्हें होगा समझ कीजिए तो यह जस्ट मैं डीप गूड बाते में आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि ऐसा कुछ नहीं है पेज जगाओ के आप शंक बजा सकते और मैं गैरंडी से कहता हूँ दक्षिनावर्थ कुछ भी शंक लेज कि शिवलिंग के उपर आप जला भी शेक या दूट से या दही से भी शेक कर सकते हैं कोई दिपकत नहीं है मैं गैरंडी से लेता हूँ तो यही मुझे लगा कि आपसे शेयर करना चाहिए कि प्रगवांश शिव शंकर या भगवन महादेव के प्रती शंकनात करतु जैसा लोगों के प्रती मिसकंसेप्शन बढ़ गया है वो क्लियर करना चाहिए जो मैंने आज किया I hope यह वीडियो आपको पसंद आयो do like and subscribe मैं चानल मैं ऐसे अलग-अलग spiritual topics cover करते रहूंगा और शंको से related topics भी मैं cover करते रहूंगा so मिलते आख लिए वीडियो में एक ने topic के जैस्ट किस्ना